फ्रेंड्स, आज की वीडियो में सीखेंगे जैसे इस इमेज में ये चश्मे पे बहुत सी लाइट है तो हम इनको कैसे रिमूव करेंगे। मैंने इसको रिमूव करके दिखाया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये वाली पहले वाली इमेज है और ये रिमूव करने के बाद की इमेज है। तो किस तरह से इसको हम बहुत आसानी से एडोब Photoshop 7.0 में हटा सकते हैं लाइटिंग इफेक्ट को, आज की वीडियो में यही सीखते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और सीखते हैं। फ्रेंड्स, मेरे पास एक ये फ़ोटो है जिस पर फ्लैश के या लाइटिंग के इस पर काफ़ी निशान है, तो इनको हम कैसे हटाएंगे एडोब Photoshop 7.0 में। तो हमें करना क्या है, सबसे पहले फ़ोटो को क्रॉप कर लेना है। क्रॉप करने के लिए यहाँ से रेक्टेंगल मार्कर टूल लेंगे और जितना हमें फ़ोटो क्रॉप करना है उतना इसको सिलेक्ट करेंगे इस तरह से, और यहाँ इमेज में जाके यहाँ से क्रॉप करना है, इसको क्रॉप पे क्लिक करेंगे तो ये हमारी बाकी की इमेज क्रॉप हो जाएगी। ये सिर्फ क्रॉप किया है, ये फ़ोटो का कोई साइज़ नहीं है। साइज़ डालने के लिए आप यहाँ से क्रॉप टूल से साइज़ डालेंगे। ये क्रॉप टूल है और ये मैंने फ़ोटो को सिर्फ क्रॉप किया है, ये इसमें साइज़ नहीं है कुछ भी। तो अब हमें करना क्या है, कंट्रोल डी से इसको अनसेलेक्ट करना है और फ़ोटो को जूम करना है कंट्रोल प्लस से, इस तरह से लेयर बॉक्स को डाउन कर देना है। अब जैसे ये निशान है तो यहाँ से, अब जैसे ये लाइट के निशान है, इस आइज़ पे कम है और इस पे ज़्यादा है, तो हमें इस आइज़ के निशान को रिमूव करना है। उसके लिए करना क्या है, यहाँ से स्टैम्प टूल लेना है, क्लोन स्टैम्प टूल लेंगे और ओपेसिटी को हम 65 के आसपास रखेंगे और फ्लो को हम 50 के आसपास रखेंगे और ब्रश को छोटा बड़ा करेंगे अपने कीबोर्ड के ब्रैकेट से इस तरह से, और आल्ट दबा के हमें नियर बाय कलर उठाना है। जैसे ये इसके साथ में ये कलर है तो आल्ट दबा के और माउस से क्लिक करना है एक बार, तो ये कलर यहाँ पे आ जाएगा। अब हमें इस पे यहाँ पे इस तरह से माउस से क्लिक करते रहना है, इस तरह से क्लिक करेंगे। अब जैसे यहाँ से कलर उठाएंगे नीचे से और आल्ट दबा के कलर उठाना है इस तरह से। हम फिर से इसको इस तरह से माउस से क्लिक करते जाना है। आपको कलर सेम कलर उठाना है। जैसे अब ऊपर है ये, तो ऊपर से हमें ब्रश को छोटा कर लेना है, ऑल्ट दबा के यहाँ का कलर लेना है और इसको हमें इस तरह से रिमूव करना है, माउस से क्लिक करते जाना है। अब जैसे ये आइज़ का कलर है, ऑल्ट दबा के इसको उठाएंगे और पहले इसकी आइज़ को पूरा करेंगे यहाँ से इस तरह से।
इस तरह से हम इसके लाइट के इफ़ेक्ट को यहाँ से इरेज करेंगे और उसको छोटा बड़ा अपने इमेज के अनुसार कर सकते हैं आप। तो हमें इस तरह से इसको पहले इरेज कर लेना है। हमें उसी आइज़ को इरेज करना है, चश्मे को, जिस पे कम लाइटिंग इफ़ेक्ट है। अब फ्रेंड्स, जैसे ये यहाँ से इरेज हो चुका है, लेकिन अभी इसमें थोड़ा काम बाकी है। पहले मैं इस वाले लाइटिंग इफ़ेक्ट को रिमूव कर लेता हूँ। जैसे मैं इसको यहाँ से ऑल्ट दबा के यहाँ का कलर उठाऊँगा और इसको इस तरह से हम करेंगे। अब की बार ऊपर से लेंगे कलर, थोड़ा बहुत जैसे आइज पे ये, तो इसको छोटा करके और यहाँ का कलर सिलेक्ट करके इसको इस तरह से इरेज करेंगे। अब फ्रेंड्स, लाइटिंग इफ़ेक्ट हमारा रिमूव हो चुका है। अब हमें ब्रश टूल लेना है। यहाँ से ब्रश टूल लेंगे और कलर को, ओपेसिटी को हम 27 या 30 के आसपास रखेंगे और फ्लो को हम 40 के आसपास रखेंगे। और यहाँ का कलर सिलेक्ट करके माउस से क्लिक करेंगे ऑल्ट दबा के और उसको छोटा बड़ा करके हमें इस तरह से थोड़ा कलर मिक्स कर देना है, जो हमारे स्टैम्प ब्रश टूल के निशान आए हैं, ताकि वो यहाँ से निशान दिखाई न दे। इस तरह से हम कलर मिक्स करेंगे। अब फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इसमें यहाँ से लाइटिंग इफेक्ट पूरी तरह से रिमूव हो चुका है। अब हमें आइज़ को थोड़ा डार्क करना है। यहाँ से हम बर्न टूल लेंगे और ऊपर मिड टोन्स रखेंगे, ओपेसिटी 50 रखेंगे, एक्सपोजर 50 रखेंगे और ब्रश को छोट और ब्रश को बड़ा करके थोड़ा सा इसको इस तरह से डार्क करेंगे। और अब हम एक्सपोजर को कम करेंगे 20 के आसपास और इसके यहाँ से आइज़ को इस तरह से थोड़ी डार्क करेंगे। अब फ्रेंड्स, हमारी ये लाइटिंग इफेक्ट यहाँ से रिमूव हो चुका है। अब हमें करना क्या है, फिर से एक बार ब्रश टूल लेना है। ब्रश टूल लेंगे यहाँ से और यहाँ का कलर ब्लैक सेलेक्ट करेंगे चश्मे के फ्रेम का और थोड़ा इसको इस तरह से डार्क करेंगे। तो ये लाइटिंग इफेक्ट चश्मे पे है उसको इस तरह से रिमूव करेंगे। और स्टैम्प टूल लेके थोड़ा बहुत जो रह जाए अंदर की तरफ उसको फिर से हम इस तरह से इरेज करेंगे।
अब फ्रेंड्स हमें दूसरा जो फ्रेम है चश्मे का, इस पे काम करने की आवश्यकता नहीं है, हम इसी की कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करेंगे। कॉपी कैसे करेंगे, पहले फ़ोटो को जूम करेंगे कंट्रोल प्लस से और पेन टूल सेलेक्ट करेंगे यहाँ से। ऊपर यहाँ पे हमें यहाँ पे पाथ सेलेक्ट करना है और हमें चश्मे के फ्रेम का बाहर बाहर से इस तरह से सिलेक्शन बना लेना। पहले मैं एक बार पहले सिलेक्शन बना लेता हूँ। तो फ्रेंड्स ये हमारा सिलेक्शन बन चुका है। यहाँ से अभी हमें इस पॉइंट से मिला के क्लिक करना है और कीबोर्ड से कंट्रोल दबा के एंटर प्रेस करना है, तो ये इसका सिलेक्शन बन जाएगा। अब हमें इसमें थोड़ा फेदर लगाना है। फेदर लगाने के लिए यहाँ सेलेक्ट में जाएंगे ऊपर और यहाँ से फेदर पे क्लिक करेंगे। यहाँ दो का फेदर रखेंगे, इमेज के अनुसार फेदर रखेंगे। यहाँ पे मैं दो का रखता हूँ और ओके करेंगे। अब कंट्रोल जे से इसकी कॉपी कर लेनी है। ये हमारी एक कॉपी हो चुकी है, लेयर बॉक्स में आप देख सकते हैं ये इसकी एक कॉपी हो चुकी है। और फ्रेंड्स मूव टूल सेलेक्ट करके कंट्रोल टी करेंगे, माउस से राइट क्लिक करेंगे, यहाँ से इसको फ्लिप हॉरिजॉन्टल पे क्लिक करेंगे तो ये आज इस तरह से यहाँ पे आ जाएगी और इंटर प्रेस करेंगे। अब इसको माउस से पकड़ के हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना है, यहाँ पे सेट करना है इसको। फोटो को जूम करके और कंट्रोल टी करेंगे और इसको इस तरह से थोड़ा घुमाएंगे माउस को बाहर ले जाके और फ्रेम को हम पूरी तरह से इस तरह से सेट करेंगे। नीचे वाले फ्रेम पे हमें इसको सेट कर देना है और एंटर प्रेस करेंगे। अब फ्रेंड्स जैसे यहाँ पे ये फ्रेम की जो डंडी है ये थोड़ी यहाँ पे नीचे आ चुकी है, तो हमें करना क्या है, इसको कट करना है। पेन टूल से इसका इस तरह से सिलेक्शन बना लेना है और एंटर प्रेस करके फेदर लगा के इसमें और डिलीट बटन से इसको डिलीट कर देना है। इस तरह से हम इसको डिलीट करेंगे। थोड़ा ऊपर से हमें इसको इस तरह इस पोजीशन में लेना है ताकि ये अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स फोटो से बिल्कुल ये जो लाइटिंग इफेक्ट थे वो बहुत ही अच्छे से रिमूव हो चुके हैं। और फ्रेंड्स आप फ़ोटो को इस तरह से रिमूव करके और फाइल में जाके इसको सेव एज पे क्लिक करके इसकी अलग से पीएचडी कॉपी भी आप सेव कर सकते हैं। यहाँ पे पीएचडी पे सेलेक्ट करके इसको और सेव करेंगे तो इस तरह से आपकी फ़ोटो से जो लाइटिंग इफेक्ट है ग्लास पे वो रिमूव हो जाएगा बहुत ही आसानी से। आप चाहे तो बैकग्राउंड भी वन क्लिक में कर सकते हैं चेंज, मैजिक टूल की सहायता से वन क्लिक में बैकग्राउंड भी चेंज हो सकती है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.